दोस्तों, अगर आप भी चाहते हैं कि भारतीय टीम under-19 वर्ल्ड कप को अपने नाम करे तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया फाइनल मैच को लेकर पाकिस्तान के दिग्गजों ने सनसनी मचा देने वाली भविष्यवाणी की और इस टीम को विजेता बताकर पूरे क्रिकेट जगत को हैरान कर दिया। जी हां दोस्तों, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच under-19 वर्ल्ड कप का फाइनल मैच खेला जाने वाला है, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हैं। लेकिन इस दौरान फाइनल मैच से पहले पाकिस्तान के दिग्गजों ने भविष्यवाणी की और इस दौरान वसीम अकरम, इंजमाम उल हक से लेकर शाहिद अफरीदी, शोएब अख्तर ने एक ऐसी टीम को विजेता घोषित कर दिया जिसका नाम सुनकर आपको भी अपने कानों पर यकीन कर पाना मुश्किल होगा। तो आखिरकार पाकिस्तान के फाइनल मैच को लेकर भविष्यवाणी कर क्या कहा ये तो हम आपको बताएंगे ही, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है under-19 वर्ल्ड कप में भारतीय टीम का कौन सा खिलाड़ी इस वर्ल्ड कप में सबसे ज्यादा आपको प्रभावित कर पाया है? कमेंट में जरूर बताइए। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच under-19 वर्ल्ड कप का फाइनल मैच 11 फरवरी को खेला जाने वाला है, जिसके लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हैं। आपको बता दें, भारतीय टीम 9वीं बार और ऑस्ट्रेलिया की टीम छठी बार फाइनल में पहुंची है। ऐसे में अब इस फाइनल मैच से पहले पाकिस्तान के दिग्गजों ने सनसनीखेज भविष्यवाणी कर दी, जिसमें इंजमाम उल हक ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम ने under-19 वर्ल्ड कप के अंदर काफी ज्यादा अच्छा प्रदर्शन किया है, जिसके चलते उनको फाइनल में जगह बनाने का मौका मिल गया। हालांकि फाइनल मैच में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होने वाला है। ऐसे में ऑस्ट्रेलिया की टीम इस फाइनल मैच को जीतने की पूरी कोशिश करती हुई दिखाई देगी। मुझे ऐसा लगता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम को इस बार फाइनल मैच जीतने से कोई रोक नहीं पाएगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया टीम के पास काफी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज और गेंदबाज मौजूद हैं और जिस तरीके से ऑस्ट्रेलिया की टीम ने बेहतर प्रदर्शन करते हुए हमारे खिलाफ अपने मैच को नाम किया, उसके बाद मुझे लग रहा है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम को चैंपियन बनने से कोई रोक नहीं पाएगा। तो वहीं वसीम अकरम ने बयान देते हुए कहा कि भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच फाइनल मैच खेला जाने वाला है। इस फाइनल मैच में मेरे अनुसार तो ऑस्ट्रेलिया की टीम को जीतने से कोई भी नहीं रोक पाएगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम के पास इस समय काफी ज्यादा खतरनाक बल्लेबाज और गेंदबाज मौजूद हैं, जो शायद भारतीय टीम के पास में फिलहाल मौजूद नहीं है। हालांकि सेमीफाइनल मैच के अंदर दोनों टीमों ने दिक्कतों का सामना करने के साथ जीत हासिल करते हुए फाइनल में जगह हासिल की और ऐसे में दोनों के बीच काफी ज्यादा रोमांचक होगा ये मैच। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम के पास फाइनल मैच में जीत दर्ज करने की काबिलियत मौजूद है, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की टीम को बड़े मैच में खेलना आता है और ऐसे में मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम इस मैच को जीत जाएगी। तो वहीं शाहिद अफरीदी ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम ने फाइनल मैच के लिए अपनी तैयारी को दुरुस्त कर लिया है, तो दूसरी तरफ से ऑस्ट्रेलिया की टीम भी अपनी तैयारी में लगी हुई है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस बार भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले जाने वाले फाइनल मैच में भारतीय टीम को जीत दर्ज करने का मौका मिलेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम का under-19 वर्ल्ड कप का रिकॉर्ड कुछ खास नहीं है। ऐसे में मुझे लगता है कि ऑस्ट्रेलिया की टीम को इस बार जीतने का मौका नहीं मिलेगा। इसके अलावा उन्होंने कहा कि ऑस्ट्रेलिया की टीम के पास बेहतरीन खिलाड़ी मौजूद हैं, लेकिन भारतीय टीम से बेहतर अंडर 19 टीम फ़िलहाल कोई भी नहीं है। ऐसे में मेरे अनुसार इस बार FINAL को भारतीय टीम फिर से जीत सकती है, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया की टीम के खिलाफ भारत अब मज़बूत है। वहीं शोएब अख्तर ने बयान देते हुए कहा कि भारतीय टीम और ऑस्ट्रेलिया की टीम के बीच फाइनल मैच खेला जाने वाला है। इस फाइनल मैच के लिए दोनों टीमें पूरी तरीके से तैयार हो चुकी हैं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस वर्ल्ड कप के FINAL में इस बार ऑस्ट्रेलिया की टीम को दबाव में डाला जा सकता है। हालाँकि ऑस्ट्रेलिया की टीम बड़े मैच में आसानी से प्रेशर एब्जॉर्ब कर लेती है, लेकिन भारतीय टीम के पास बड़े मैच में प्रेशर एब्जॉर्ब करने का अनुभव नहीं है और ऐसे में अब भारतीय टीम को यहाँ पर दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा उन्होंने कहा कि भारतीय टीम को अंडर 19 वर्ल्ड कप में दिक्कतों का सामना नहीं करना पड़ता है और यही कारण है कि इस बार अंडर 19 वर्ल्ड कप में FINAL में ऑस्ट्रेलिया की टीम के खिलाफ भारत को जीतने से कोई भी रोक नहीं पाएगा। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है अंडर 19 वर्ल्ड कप के फाइनल मैच में भारतीय टीम को जीत मिल सकती है या नहीं? कॉमेंट में ज़रूर बताइए।
दोस्तों, अगर आप भी सचिन तेंदुलकर को सबसे महान खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, खत्म हुई दूसरे सचिन तेंदुलकर की तलाश संघर्ष की भट्टी में तपकर आया एक ऐसा उभरता सितारा खुद सचिन के अंदाज में अपनी भयंकर बल्लेबाजी से पलटा देता है पूरे मुकाबले का रुख। नाम सुनकर ही खौफ में आ जाता है दुनिया का बड़ा बड़ा गेंदबाज। अंडर 19 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में विरोधी टीम के परखच्चे उड़ाकर टीम इंडिया को दिलाई FINAL में जगह। तो आखिर कौन है वो धाकड़ खिलाड़ी जिसे खुद भगवान सचिन तेंदुलकर का उत्तराधिकारी माना जा रहा है? क्यों उसका स्ट्रगल सुनकर करोड़ों क्रिकेट प्रेमियों की आंखें तक नम हो गई? ऐसा क्या करिश्मा कर दिखाया उसने कि अब उसकी तुलना खुद सचिन से हो रही है। सब कुछ तो हम आपको अपने इस वीडियो में दिखाएंगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा में कौन है सबसे महान खिलाड़ी और कप्तान? नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। दोस्तों, क्रिकेट के डेढ़ सौ सालों से भी अधिक के इतिहास में कई खिलाड़ी आए, कई खिलाड़ी गए। हजार से भी अधिक खिलाड़ियों ने क्रिकेट के इस खेल में अपने अपने देश के लिए योगदान दिया, लेकिन भगवान का दर्जा केवल एक खिलाड़ी को प्राप्त हुआ है, वो भारत के सचिन रमेश तेंदुलकर, जिन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में वो मुकाम हासिल किए हैं, वो उसे ऊंचाई को पाया है जित तक जहां तक पहुंच पाना तो हर एक बच्चे का सपना होता है। हर एक खिलाड़ी जब हाथों में बल्ला थामता है तो उसकी प्रेरणा होती है। हर एक खिलाड़ी तेंदुलकर बनने का सपना देखता है। भगवान की बराबरी करना तो आज तक किसी के बस की बात नहीं हो पाई है, शायद इसलिए तो उन्हें क्रिकेट का भगवान कहा जाता है। जब से सचिन तेंदुलकर ने इंटरनेशनल क्रिकेट को अलविदा कहा है, तब से उनके रिकॉर्ड तोड़ने की कई खिलाड़ियों ने कोशिश की। विराट कोहली उनके नक्शे कदम पर चलने वाले उनके सबसे प्रतिभावान और बड़े शिष्य माने जा रहे हैं। लेकिन अब एक ऐसा खिलाड़ी भारत की साल जमीन पर निकल कर आया है जिसने मैच 18 साल की उम्र में ही वो अपने मुकाम हासिल कर चुका है, जिसके बाद तो उसे भारत का हमला अगला सचिन तेंदुलकर माना जा रहा है। जी हां, दरअसल हम जिस दूसरे सचिन की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि भारतीय टीम के युवा अंडर 19 विकेट कीपर बल्लेबाज सचिन दास है। सचिन दास फिलहाल अंडर 19 विश्व कप खेल रहे हैं। सचिन दास का पूरा नाम सचिन संजय दास है। उनका जन्म 3 फरवरी 2004 को महाराष्ट्र के बीड शहर में हुआ था। सचिन के पिता का नाम संजय दास और माता का नाम सुरेखा दास है। सचिन की मां सुरेखा दास एक पुलिस इंस्पेक्टर है और वो नहीं चाहती थी कि उनका बेटा क्रिकेटर बने, लेकिन सचिन के पिता हमेशा अपने बेटे को भारतीय क्रिकेट टीम में खेलते हुए देखना चाहते थे।
सचिन के पिता संजय दास को क्रिकेट देखना और खेलना बेहद पसंद है। उन्होंने अपने स्कूल और कॉलेज के दिनों में खूब क्रिकेट खेला है। वो सुनील गावस्कर और सचिन तेंदुलकर के बहुत बड़े प्रशंसक थे। सचिन के पिता ने सचिन तेंदुलकर से प्रेरित होकर अपने बेटे का नाम सचिन रखा था। सचिन दास के जीवन की सबसे बड़ी अनसुनी कहानी यह है कि उनके पिता ने अपने बेटे को सही ट्रेनिंग देने के लिए पैसे उधार लेकर बेटे के लिए टर्फ विकेट तैयार किया, जिस पर सचिन बल्लेबाजी कर सके। उनके पिता सच में चाहते थे कि उनका बेटा एक बहुत बड़ा क्रिकेटर बने और अपने पिता के सपनों को पंख लगाते हुए सचिन दास इस बार अफ्रीका में हो रहे under-19 वर्ल्ड कप में शानदार प्रदर्शन दिखा रहे हैं। इस टूर्नामेंट में उन्होंने सिर्फ छह मैचों में दो सौ चौरानवे रन बनाए हैं। इस वर्ल्ड कप में उन्होंने नेपाल के खिलाफ सुपर सिक्स मैच में शानदार शतक लगाया था। उस मैच में उन्होंने 101 गेंद में 116 रनों की शानदार पारी खेली थी। दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ सेमीफाइनल में उन्होंने महत्वपूर्ण छियानवे रन बनाए। हालाँकि वो अपने शतक से चूक गए, लेकिन उनके बल्लेबाजों का नतीजा था कि पचपन रनों पर ही चला विकेट गंवाने के बावजूद भी टीम इंडिया फाइनल में पहुँचने में कामयाब हो गई। सचिन दास ने सेमीफाइनल मैच में अफ्रीका के खिलाफ उदय सहारन के साथ बेहतरीन बल्लेबाजी कर भारत को अंडर 19 के फाइनल में पहुँचाया। इसके बाद सचिन दास का पूरा क्रिकेट जगत में खूब डंका बज रहा है। हर कोई इस खिलाड़ी को बेहद प्यार दे रहा है और अब उनकी इसे करिश्मे की बदौलत उनकी तुलना खुद भगवान सचिन तेंदुलकर से होने लगी। एक तो उनका नाम सचिन है, दूसरी तरफ वो भी सचिन तेंदुलकर की तरह ही सिंगल हैंडेडली मैच में टीम इंडिया को चैंपियन बना रहे हैं। ऐसे में अब उन्हें नेक्स्ट सचिन तेंदुलकर की उपाधि भी दी जा रही है। यहाँ तक कि अब हर कोई यही उम्मीद कर रहा है कि सचिन दास को बहुत जल्द भारत के सीनियर टीम में जगह दी जाए और वो सचिन तेंदुलकर की कमी को पूरा करें। हालाँकि सबसे दिलचस्प बात यह है कि सचिन दास को कितना वक्त लगेगा भारतीय टीम में अपनी जगह बनाने के लिए। लेकिन अब आपको क्या लगता है, सचिन दास क्या भारत के अगले सचिन तेंदुलकर बन पाएँगे? अपनी कीमती राय नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएँ और ऐसी नई नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। दोस्तों, अगर आप भी रोहित शर्मा को दुनिया का सबसे खतरनाक खिलाड़ी मानते हैं तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, दूसरे टेस्ट मैच में मिली हार के बाद बौखलाए इंग्लैंड के कप्तान बेन स्टोक्स ने जब बेईमानी का आरोप लगाते हुए टीम इंडिया को दी धमकी, कह दिया कुछ ऐसा जिसे सुनकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएँगे। ऐसे में अब उनकी धमकी को सुनकर खुद कप्तान रोहित शर्मा ने उनको सबक सिखाने का बनाया प्लान और दिया अपने तीखे शब्दों से करारा जवाब। तो आखिर क्यों दूसरे टेस्ट मैच के बाद छिड़ गई दोनों खिलाड़ियों के बीच जुबानी जंग? ऐसा क्या बेन स्टोक्स ने कह दिया कि बौखला गए रोहित, फिर उन्हें आईना दिखाते हुए सुना दी खरी खोटी। दोनों खिलाड़ियों के बीच हुई जुबानी जंग का पूरा वीडियो तो हम आपको जरूर दिखाएँगे, लेकिन उससे पहले आपको क्या लगता है रोहित शर्मा और बेन स्टोक्स में कौन है सबसे खतरनाक खिलाड़ी? नीचे कमेंट करके जरूर बताएँ। दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच दूसरा टेस्ट मुकाबला विशाखापट्टनम के मैदान पर खेला गया और इस मुकाबले में टीम इंडिया ने इंग्लैंड को इस मुकाबले में 106 रनों से हराकर सीरीज को एक-एक की बराबरी पर ला दिया। इस टेस्ट मैच में पहली पारी में यशस्वी जायसवाल ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए दोहरा शतक लगाया, तो वहीं जसप्रीत बुमराह ने भी छह विकेट झटके साथ ही पूरी दूसरी पारी में भारत के लिए shubmangill ने शतक ठोका। तो जसप्रीत बुमराह और अश्विन ने तीन-तीन विकेट झटक कर टीम इंडिया को ऐतिहासिक जीत दिला दी। इस टेस्ट मैच में भारतीय खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन दिखाया। अब दोनों टीमों के बीच तीसरा टेस्ट मुकाबले को 15 फरवरी को सौराष्ट्र क्रिकेट एसोसिएशन राजकोट के मैदान पर खेला जाना है, जिसके लिए दोनों टीमें जी तोड़ मेहनत कर रही हैं।
लेकिन इंग्लैंड को दूसरे टेस्ट में मिली हार पच नहीं रही है, सभी खिलाड़ी बेहद निराश हैं। वहीं कप्तान बेन स्टोक्स भारतीय खिलाड़ियों का प्रदर्शन देखकर हैरान रह गए, लेकिन वो अपनी घिनौनी हरकतों पर उतर आए। उन्होंने टीम इंडिया पर बेईमानी का आरोप लगाते हुए बहुत कुछ कह दिया, जबकि इंग्लैंड की पूरी टीम दूसरे टेस्ट मैच की दूसरी पारी में केवल दो सौ बानवे रनों पर ऑल आउट हो गई थी। भारतीय टीम ने जीत के लिए 399 रनों का टारगेट दिया था, जिसके कारण इंग्लैंड टीम ये मैच अपने हाथों से गंवा बैठी, मगर ये हार उन्हें ये हार उन्हें खूब सता रही है। हार के बाद बेन स्टोक्स ने बहुत कुछ बयान देते हुए कहा है, जिसे सुनकर तो आपके भी खून खौल उठेंगे, लेकिन उनका ये जवाब सुनते ही कप्तान रोहित शर्मा उन्हें सबक सिखाने का पूरा मन बना लिया और फिर उन्होंने अपने तीखे शब्दों से बेन स्टोक्स की लताड़ लगा दी। तो चलिए अब हम आपको बेन स्टोक्स और रोहित शर्मा के बीच हुई जुबानी जंग की पूरी कहानी सुनाते हैं। आखिर कैसे रोहित शर्मा ने उन्हें सिखाया सबक, ऐसा क्या कुछ बेन स्टोक्स ने अपने बयान में कहा सब कुछ।